हाई फ्रेंड आज मैं एक एंटिबाइटिक जेल का रिव्यू करने जा रहा हूँ कील मुहासों को दूर करने के लिए इस मेडिसिन को अपलाई करने की एडवाइस की जाती है क्लिन का जेल ब्रांड नेम सी है मार्केट में उपलब्द होता है कीमत के अगर बात करें तो 20 ग्राम की एक जेल मार्केट में 98 रुपीज की उपलब्द होती है फ्रेंड अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आ जाएं और आप मेरे कोई भी वीडियो को मिस्ट ना करें अगर आपने इस प्रोड़क्ट को इस्तिमाल किया है तो आपके क्या-क्या एक्स्पिरियंसेस रहें कमेंट सेक्शन पर लिख कर मुझे जरूर बताएं आए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले देखते हैं इसके कंपोजीशन के बारे में तो फ्रेंड्स इस ओंटमेंट में 1% बाइवेट क्लिंडा माइसेन उपलब्ध होता है अब देखते हैं फ्रेंड्स इसके कुछ बैकल्पिक बारे में तो फ्रेंड्स क्लिंडी टॉपिकल जेल जिसे सेंटियागो लाइफ साइंसेस प्राइवेट लिमिटेड के दोरा बनाया जाता है क्लिंजे टॉप जेल जिसे युनिवर्सल ट्विन लैप्स के द्वारा बनाया जाता है एकनेसल जेल जिसे सिस्टोपिक लबरेटरीज प्राइवेट लिमिटेट के द्वारा बनाया जाता है क्लिंजा 1% जेल जिसे बेनेट मायफर फार्मासोटिकल्स के द्वार बनाए जाता है और क्लिंडा मायसिन फास्पेट जेल जिसे नेंज मेंस साइंस फार्मा लिमिटेट के द्वार बनाए जाता है friends market में मिलने वाले same composition के साथ उपलब ये कुछ हैसे different brands होते हैं जो आप इस medicine के नम मिलने की सिर्थी पर purchase कर सकते हैं और अपना काम चला सकते हैं आपको effect same मिलता है क्योंकि इनके अंदर का salt ये composition same होता है अब देखते हैं friends इसके कुछ promote इस्तिमाल के बारे में तो जैसा मैंने पहले आपको बताया है कि इस medicine को इस्तिमाल की मुहासु के लिए किया जाता है यह आपके चेहरे, चेस्ट में, पीट पर या सरीर के किसी अन्य हिस्से पर दाग या फुनसी गरूप में दिखाई देता है यह उन इस्थानों पर bacteria के द्वारा होने वाले घाव पर हमला करता है और उसे ठीक करता है इस medicine का इस्तिमाल बाहरी अंगों के लिए किया जाता है external use की यह medicine होती है, internal medicine को इस्तिमाल नहीं करना चाहिए आम तोर पर इस दवा की पतली परत लगाना चाहिए और लगाने के पहले उस इस्थान को साप करना चाहिए इसी क्रेप पार्ट पर नहीं लगाना चाहिए जहां पर कटा फटा हो उस इस्थान पर इस medicine को इस्तिमाल नहीं करना चाहिए आखो नाक मुग के संपर्क में अगर है medicine आती है तो आपको पानी से धोना चाहिए इस medicine को लगाने के दोरान कभी-कभी यह देखा जाता है कि आपको कुछ side effect होते हैं जैसे लगाने वाली जगह पर reaction का होना जलन का होना, खुझली का होना, या लालीमा का होना, तचपर रैसिस होना, पेट में दर्द होना, जी-मिचलाना, चक्कराना, उल्टी होना या डारिया होना आम तोर पर यह बहुत कम होते हैं परन्तु अगर आपको अधिक हो रहे हैं तो आपको अपने डाक्टर से इस बारे में उचित परमर्ज आवस्य करना चाहिए इस मेडिसिन को लेने के दौरान जनरली यह देखा गया है कि कुछ दिन के अंदर आपको बहतर महशूस होता है लेकिन डाक्टर के दौरा सजिस्ट किये गया due rating यानि जितने समग लिए डाक्टर ने आपको बोला हो आपको इस medicine को इस्तिमाल करना चाहिए otherwise आपको infection दुबारा वापस आ सकता है और पुने इसका इलाज करना कठीन हो जाता है इस medicine को इस्तिमाल करने के लिए मैंने तरीक आपको पहले ही बताया है कि पहले इस्थान को अच्छी तरह से साफ करना चाहिए उसके पस्चा थी आपको इसे लगाना चाहिए इस medicine के बारे में कुछ specific बाते में आपसे share करता हूँ इस medicine को कील मुहासर को इलाज के लिए आपको लगानी के advice की जाती है कील मुहासर में सुधार देखने के लिए आपको इस medicine को अंबे समय तक इस्तिमाल करने की सलाह देता हूँ क्योंकि यह समय लेता है आपको धैरे रखना चाहिए और हर दिन इसको इस्तिमाल करना चाहिए जेल को इस्तिमाल करने से पहले आपको तवचा को mild cleanser से साफ करना चाहिए और सूखाना चाहिए आपको मुहासो से प्रहाबीत तचा को सूखा करने के पसाथ इस मेडिसिन को पतली परत के रूप में लगाना चाहिए मेडिसिन को लगाने के पस्चाद आपको मामूली जलन, चुबन या खुझली का हैसास हो सकता है यह परिसानी अगर आपकी जल्दी खातम नहीं होती तो आपको अपने डाक्टर से परामर्स करना चाहिए अगर आपको लगता है कि जिस स्थान पर आप मेडिसिन का इस्तमाल कर रहे हैं तो आपको आराम लगने की बजाय जलन और संक्रमन अधिक बढ़ रहा है तो आपको इसका इस्तमाल बंद करना चाहिए और अपने डाक्टर से परामर्स करना चाहिए इस मेडिसिन के इस्तमाल करने के दौरान आपको इल्कोहल का सेवर नहीं करना चाहिए गरबहस्ता और इस्तनपान के दूरेशन में अगर आप हैं तो आपको अपने डाक्टर से परामर्स करना चाहिए किड्नी और लिवर रोग से जूड़ी किसी समस्यक अगर आप सामना कर रहे हैं तो आप अपने डाक्टर से परमर्स करें क्योंकि ऐसी स्थिती में डोज एड़ेस्टमेंट की जरूरत पढ़ सकती है तो फ्रेंड्स यह था एक छोटा सा रिवी मेडिसिन के उपर उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू